तो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel education teach ashok में। तो देखिए फ्रेंड्स, आप लोगों में से कई लोगों ने कमेंट किया था कि सर upsssc pet का जो एग्ज़ाम होने वाला है, तो सर इसका जो सिलेबस है ये काफ़ी ज़्यादा लेंदी सिलेबस है, तो सर इसके लिए कौन सी बुक जो है अच्छी मानी जाएगी, आई मीन सर इसके लिए जो है किस बुक से हम लोग तैयारी किया जाए कि अच्छा स्कोर हम लोग ला सकें। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम आप सबको एक ऐसी बुक के बारे में बताएंगे जिसको पढ़ने के बाद जो है आप इसमें 90 प्लस नंबर ला सकते हैं। लेकिन फ्रेंड्स, इसमें जो है इंग्लिश और मैथ के क्वेश्चन नहीं रहेंगे। तो फ्रेंड्स, और जो अदर सब्जेक्ट है इसमें इंक्लूड है। और फ्रेंड्स, आप सबको आसानी से इसमें हर एक टॉपिक के क्वेश्चन मिल जाएंगे और एक सिस्टमेटिक ढंग से इस बुक में दिए गए हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप सबको ये बुक जानना है तो आप लोग वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा। और फ्रेंड्स, आप लोग जो है वीडियो को देखने के बाद शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, फिर चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये जो बुक है ये फ्रेंड्स लूसेंट की एक ऑब्जेक्टिव बुक जो है लॉन्च हुई है। तो फ्रेंड्स, आप लोग ये स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, इसमें हर एक टॉपिक जो है सिस्टमेटिक ढंग से आपको मिल जाएगा, चाहे वो हिस्ट्री का टॉपिक हो, चाहे वो ज्योग्राफी का टॉपिक हो, इकोनॉमिक्स का हो या साइंस पोर्शन हो, किसी भी सब्जेक्ट से रिलेटिव जो क्वेश्चन है इसमें आपको आसानी से मिल जाएंगे। और इसमें हर एक टाइप के क्वेश्चन जो है ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन है। और साथ ही साथ इस बुक में ये भी बताया गया है कि ये सब जो क्वेश्चन है ये किस एग्जाम में पूछे गए हैं। और फ्रेंड्स, जैसे कि आप लोग हिस्ट्री का एक टॉपिक उठा लीजिए, हड़प्पा सभ्यता, एक टॉपिक उठा लीजिए हड़प्पा सभ्यता, जो कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, इसमें जो है हड़प्पा या सिंधु सभ्यता से संबंधित जितने भी टाइप के क्वेश्चन बन सकते हैं या पेपर में पूछे गए हैं, में जो है इन सब क्वेश्चन को आसानी से कवर किया गया है। तो फ्रेंड्स, आप लोग ये जो है स्क्रीन पर देख सकते हैं कि इसमें जो है कितना अच्छा अच्छा क्वेश्चन दिया गया है। सभ्यता का पत्तन नगर I mean बंदरगाह कौन सा था। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए चार ऑप्शन दिए गए हैं, उसके बाद इसका आंसर जो है इसमें बताया गया है। तो फ्रेंड्स आप लोग जो है इस बुक को जाकर परचेज कर सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इसमें हड़प्पा सभ्यता से केवल आप लोग देख सकते हैं कितना ज़्यादा क्वेश्चन दिया है। इसमें 75 क्वेश्चन जो है केवल और केवल हड़प्पा सभ्यता से दिए गए हैं। और फ्रेंड्स देखिए, फिर अगला टॉपिक है वैदिक सभ्यता। तो देखिए फ्रेंड्स, वैदिक सभ्यता से संबंधित जितने भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे गए हैं या जितने भी टाइप के क्वेश्चन बनते हैं इस बुक में जो है दिया गया है। तो फ्रेंड्स इसमें जितने भी टाइप के क्वेश्चन है आपको हर एक टॉपिक से क्वेश्चन मिल जाएंगे। उसके बाद इससे बाहर एक भी क्वेश्चन जाने की संभावना नहीं है। तो आप लोग जो है इस बुक को आसानी से परचेज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, इसमें वैदिक सभ्यता से संबंधित 114 क्वेश्चन दिए गए हैं। तो फ्रेंड्स अगर आप लोगों के पास पैसे नहीं होंगे, अगर आप लोग इस बुक को खरीदने के लिए सक्षम नहीं होंगे तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो फ्रेंड्स हम जो है इस तो फ्रेंड्स, हम जो है इस बुक को एक एक टॉपिक को अच्छे तरीके से आपको पढ़ा देंगे। तो फ्रेंड्स, आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि सर आप जो है इस सेशन को स्टार्ट कर दीजिए। तो फ्रेंड्स, हम जो है हर एक टॉपिक को आपको ट्रिकी मेथड से याद करने का तरीका बताएंगे, जिससे आप जो है कभी भी इन सब क्वेश्चन का आंसर नहीं भूल।
में जो है पाएँगे।
साइंस पोर्शन का भी आप लोग क्वेश्चन देख सकते हैं कि फिजिक्स के टॉपिक के क्वेश्चन किस टाइप के दिए गए हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, इसमें जो है पहला टॉपिक है मैकेनिक्स, यांत्रिकी, यांत्रिकी से संबंधित जो है इसमें भी क्वेश्चन दिए गए हैं, जैसे कि कार्य का मात्रक क्या होता है। उसके बाद इसमें जो है चार ऑप्शन दिए गए हैं और इसका राइट आंसर बताया गया है, और साथ ही साथ ये भी बताया गया है कि ये क्वेश्चन जो है आपके किस एग्जाम में कब पूछा गया था। तो फ्रेंड्स, ये जो बुक है ये काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल आप लोगों के लिए साबित होगा, केवल और केवल UP triple S C pet के लिए नहीं बल्कि और अदर एग्जाम के लिए भी आपके ज़्यादा आपके लिए जो है ये बुक काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। तो अगर आप लोग इस बुक को परचेज नहीं कर पाएंगे तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो इसका जो है हर एक टॉपिक जो है अच्छे से हम ट्रिकी मेथड से आपको पढ़ा देंगे, तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो फ्रेंड्स देखिए, इसमें जो है मैकेनिक्स से आप लोग देख सकते हैं कि कितना ज़्यादा क्वेश्चन दिया गया है। तो फ्रेंड्स, इसमें हर एक टॉपिक से संबंधित आपको पर्याप्त क्वेश्चन मिल जाएंगे और किसी अदर बुक को पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो देखिए फ्रेंड्स, इसमें जो है यांत्रिकी से संबंधित 215 क्वेश्चन दिए गए हैं। तो आप लोग देख सकते हैं कि ये बुक कितना ज़्यादा अच्छा बुक है। तो फ्रेंड्स, I hope कि आप सबको क्लियर हो गया होगा कि UP triple S C pet के लिए कौन सी कौन सी बुक जो है पढ़े। तो फ्रेंड्स, ये जो बुक है ये लुसेंट की ऑब्जेक्टिव बुक है, जो कि आप लोग देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, फिर आशा करते हैं कि आपको जो है ये बुक अच्छे से क्लियर हो गया होगा कि UP triple S C pet के लिए कौन सी बुक अच्छी तरीके से हम लोग पढ़ लें कि अच्छा नंबर ले आएँ। तो फ्रेंड्स, ऐसे ही अगर आप लोग चाहते हैं triple S C pet से संबंधित कोई भी डाउट अगर आप लोग का है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं।
यूपी
और फ्रेंड्स, आपके जितने भी टाइप के डाउट हैं इस पर भी हमने UP triple S C pet से संबंधित वीडियो बना दिया है। तो देखिए फ्रेंड्स, अभी जो है हमने हाल ही में UP triple S C pet का जो सिलेबस है इसके बारे में हर एक टॉपिक को एक डीपली तरीके से डिस्कशन किया है। तो आप लोग अगर इस वीडियो को देखना चाहते हैं तो इस वीडियो का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन और आई बटन में मिल जाएगा, या आप हमारे चैनल पर विजिट करके भी इसे जाकर देख सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हमने इस टॉपिक पर भी वीडियो बनाया था कि अगर आपके पास ट्रिपल सी का सर्टिफिकेट है तो क्या आप पेट एग्जाम दे सकते हैं या नहीं दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इन सब टाइप के जितने भी डाउट हैं आपके इन सब टॉपिक पर भी हमने वीडियो बनाया है। और साथ ही साथ ये भी बताया है कि अगर UP triple S C pet का आप लोगों ने फॉर्म भरा है, अगर उसमें कोई गलती हुआ है तो आप उसमें कितने तारीख तक संशोधन कर सकते हैं या किस प्रकार से संशोधन कर सकते हैं। और साथ ही साथ इस टॉपिक पर भी वीडियो बनाया था कि अगर UP triple S C pet का फॉर्म भरते समय आपका सिग्नेचर अपलोड करने में कोई भी प्रॉब्लम हो रहा है तो इससे संबंधित भी हमने वीडियो बनाया है। तो अगर आप लोग जो है इन सब वीडियोज़ को देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल पर विजिट करके देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, फिर अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। फिर चलिए अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।